तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामकृष्ण मिशन की शैक्षणिक एवं सामाजिक योगदान का सविस्तार वर्णन कीजिए। रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने अपने गुरु की शिक्षाओं तथा कल्याणकारी कार्यों को बढ़ाने के उद्देश्य से की थी। Again this is the question belongs to same paper, Madhya Pradesh मुख्य परीक्षा 2018, paper first part A, 6 markers, J number question. तो शैक्षणिक योगदान देख लीजिए। शिक्षा से इनका तात्पर्य प्राचीन भारतीय धर्म और दर्शन संस्कृति साक्षात्कार था, यानी इंडियन फिलॉसफी और माइथोलॉजी के बारे में पढ़ाना मेनली। इस मिशन ने मोक्ष एवं आत्मज्ञान के विभिन्न मार्गों को सुझाया। यहाँ पर मोक्ष आत्मज्ञान के जो मार्ग है वो देख लीजिए, त्याग, ध्यान, स्वार्थ रहित सेवा और समर्पण। जब आप त्याग और ध्यान, स्वार्थ रहित सेवा और समर्पण जैसे बड़े-बड़े भारी शब्द इस्तेमाल करते हैं, इसका मतलब है इन्होंने कई तरीके से बच्चों को या अपने डिसाइपल या फॉलोअर्स को शिक्षित करने का प्रयास किया। इनकी शिक्षाएं जो केंद्रित थी त्याग, ध्यान, स्वार्थ रहित सेवा और समर्पण के चारों ओर केंद्रित थी। सभी धर्मों की एकता के सिद्धांत का प्रचार किया और शिक्षा के माध्यम से समाज में तार्किक सोच का बढ़ावा दिया। देखो, मैंने पहले ही बताया इनकी संस्कृति जो हिंदू माइथोलॉजी है और जो आपका हिंदू संस्कृति और फिलॉसफी है उसके आसपास थी, तो जरूर ये धर्म का बार बार डिस्कस करेंगे। ये मानते थे कि सभी धर्मों की एकता के सिद्धांत का प्रचार किया, सभी धर्म एक हैं। शिक्षा के माध्यम से समाज में तार्किक सोच को बढ़ावा दिया। तो शिक्षा को वो एज ए टूल समझते थे, to be rationalise, to bring rationality among the people. और वेदांत को इस मिशन द्वारा तर्कपूर्ण हिंदू दर्शन के रूप में प्रचारित किया। वेदांत को जो बोल रहे हैं, यानी देखो वेदांत जो है, जो मॉडर्न हिंदुज्म है उसकी बात करता है, तर्कपूर्ण हिंदू दर्शन के रूप में प्रचार, प्रचारित किया। देखिए कई सारी हिंदू माइथोलॉजी में ऐसी है, संस्कृति में ऐसी है जो आज के हिसाब से सूट नहीं करती, फिट नहीं बैठती। तो जो अच्छी अच्छी बातें हैं जो आधुनिक संदर्भ में प्रासंगिक हैं, कैसे उनको व्यवहार में लाया जा सकता है, उनका इम्प्लीमेंट किया जा सकता है, तो उसी को ही वेदांत कहा है। लेकिन उन सबकी एक पीछे रैशनलिटी, एक तार्किकता होनी चाहिए कि आप किन को प्रैक्टिस कर रहे हो और इम्प्लीमेंट कर रहे हो, तो उनकी बात हो रही है। और कर्म के आधार के लिए भक्ति को महत्वपूर्ण माना है। इन्होंने कर्म के आधार के लिए भक्ति को महत्वपूर्ण माना है। ये कर्म की महत्ता मानते थे, लेकिन भक्ति को भी उतना ही महत्वपूर्ण मानते थे। और मैं आपको बता दूं, स्वामी विवेकानंद के गुरु तो खुद मां काली के बहुत बड़े भक्त थे। अब सामाजिक योगदान को देख लीजिए। इस मिशन में सामाजिक मोक्ष को व्यक्तिगत मोक्ष से ऊपर रखा है, समझ रहे हो आप? यानी ये इंडिविजुअल मोक्ष की बात नहीं कर रहे। आपको पता है कि बौद्ध धर्म की आलोचना या महात्मा बुद्ध की आलोचना भी इसलिए की जाती थी कि जो बुद्धिज्म है वो फोकस करता है इंडिविजुअल साल्वेशन पर, और यहाँ पर एक दूसरा पक्ष दिखता है इसमें रामकृष्ण मिशन में कि ये सामाजिक मोक्ष की, समाज के कल्याण की बात करते हैं, ना कि इंडिविजुअल साल्वेशन की। इनके द्वारा कई सारे मानव हित एवं सामाजिक कार्य किए गए, जैसे गरीबों की सेवा और सामाजिक कुरीतियों को मिटाना। देखो, सामाजिक संदर्भ में इनके काम समझ में आते हैं और स्वामी विवेकानंद ने तो कई सारे काम किए हैं मानवीय सेवा के लिए। स्वैच्छिक मानवीय सामाजिक सेवा के माध्यम से एनजीओ की अवधारणा को जन्म दिया। आप समझिए, जो वॉलेंट्री लोग लोग स्वार्थ रहित मानवों की सेवा करते हैं, बिना किसी लाग लपेट के वो मानवों की सेवा करने के लिए आ जा देते हैं, और यही चीज आगे चल के बाद में एनजीओ में कन्वर्ट हो गई। वो बात हो रही कि आजकल एनजीओ कल्याण कम और स्वार्थपरक ज्यादा हो गए हैं। वसुधैव कुटुंब की अवधारणा को प्रचारित किया। आप देखिए कि स्वामी विवेकानंद ने जब शिकागो में एड्रेस किया तो उसने कहा, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। तो जब कोई ऐसी बात करता है तो बात कर रहा है यूनिवर्स, यूनिवर्सल ब्रदरहुड की बात कर रहा है। तो इस तरीके से वो पृथ्वी के सभी लोगों को मानता है कि वो सब के सब एक ही ईश्वर की संतान है। और यह मिशन 19वीं शताब्दी में अपनी प्रासंगिक भूमिका बनाए हुए था और आज ही मानव कल्याण हेतु यह अपना कार्य बिना रुके लगातार किए जा रहे हैं। तो इस मिशन की न सिर्फ शैक्षणिक उपलब्धियां हैं बल्कि सामाजिक उपलब्धियां भी हैं।